सबी को नमशकार 1857 की क्रांटी के बाद 19-वी सदी के उतरार्द में सैन्यवादी राष्टरवाद का जो दोर प्रारंब हुआ पह भारत के राष्टरे फलक पर महात्मा गांदी के आगमन तक निर्विर्वौत चारी रहा लेकिन फरवरी 1922 में चोरा-चोरी कांड के बाद जब गांदी जी ने असयोग अंदोलन को वापस ले लिया तब भारत के युवावर्ग में जो निराशा उत्पन हुई उसका निराकरण काकोरी कांड ने ही किया था यही वे घटना थी जिसके बाद देश में क्रांती कारियों के प्रती लोगों का नजरिया बदलने लगा था और वे पहले से ज़्यादा लोग प्रिय होने लगे थे तो आईए जानते हैं काकोरी की कहानी यूपी-एस बागरानप के बच्चों की जबानी काकोरी कांड काकोरी कांड 233 संग्राम के क्रांती कारिया द्वारा ब्रीटिस राद के वृद्ध बेंकर यृद्ध चोड़ने की इच्चा से हत्यार करीदने के लिए ब्रीटिस सरकार काई कजाना लूट लेने के एक इतिहासिक गटना थी जोना अगस्ट 1925 को लखनाउज लेके काकोरी रियल वियस्टेशन से तोटी आजडां सारंपूर लखनाउज ते पैसंजर में गटी इस ट्रेंड रकेती में जर्मनी के बने चार माउज़र पिस्टोल काम में लाए गए थे इन पिस्टोल को रायसल की तरह योग किया जा सकता था हिंदुस्तान रिपब्लिकन एशोशियेशन के केवल दस सदेश्यों ने इस पूरी घटना को परिणाम दिया था इसके बाद तरांती कारियों पर समराठ के गुरुद शासन यूद छेड़ने सरकारी खजाना लूटने वे यात्रियों की हत्या करने का केस्ट चलाया गया करांती कारियों द्वारा चलाय जा रहे है सोतंतरता आंदोरन को गती देने के लिए धन ती ततकाल यूज़ता की जरूरत के कारा नहीं इसकी यूज़ना बनाई गल थी इस प्रगण में सोला अन्यक रंदिकारी को कम से कम चार वर्ष की सदा से लेकर अधिक तम काला पाली अर्थत आजीवन कारावाज तक की सदा सुनाई गिरी इस मुकदमे की सुनवाई कर रहे जज हेमिल्टन ने कहा कि ये सभी नोजवान देश बख्त है क्योंकि इनोंने जो कुछ भी किया है देश हित के लिए क्या है सादर नमन है भारत माता के एस सपूतर के लिए जिनोंने देश की आजादी के लिए अपना सर्वस्पू लुटा दिया भारत माता की जै वंदे मातरम